हाय, मैं हूँ प्राजक्ता इंदुलकर-पवार और आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल WinwithWellbeing पे, your partner in the journey of wellbeing. तो गाइज, आज का हमारा टॉपिक है covid वैक्सीनेशन के बारे में। मैं ये पूरे वीडियो में आपके साथ डूज और don't share करने वाली हूँ, जो कि covid वैक्सीनेशन के बाद आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है, उसके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। तो आप मेरा वीडियो पूरा देखिए और साथ ही आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही आप मेरी वेबसाइट को भी विजिट कर सकते हैं और WinwithWellbeing के इंस्टाग्राम हैंडल को भी फॉलो कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। तो दोस्तों, मैंने 2 दिन पहले ही मेरा सेकेंड डोज भी कंप्लीट कर लिया है ये covid vaccine का, और मैं आप सबको ये बताना चाहती हूँ कि ये वैक्सीन बहुत ही सेफ़ है। अगर आपने भी अभी तक ये वैक्सीन नहीं ली है तो प्लीज़ जाइए cowin ऐप से आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और ये वैक्सीन ले सकते हैं। और ये दोनों में अवेलेबल है, फ्री भी मिलती है, पेड्स भी मिलते हैं। और आप चाहते हैं कि आपको तुरंत मिले तो आप पेड भी ले सकते हैं। और साथ ही मतलब जो रूमर्स आते हैं कि ये वैक्सीनेशन के बारे में, तो प्लीज़ उन पे विश्वास ना रखें, क्योंकि ये बहुत ही सेफ़ है। मैंने मेरे 2 डोज कंप्लीट किए, मेरे रिलेटिव्स ने भी ऑलमोस्ट सब ने ये 2 डोज कंप्लीट किए, किसी को इससे कुछ प्रॉब्लम नहीं है। और ये भी सच है, अगर वैक्सीन होने के बाद भी अगर आपको covid होता है तो उसके सिम्टम्स बहुत ही माइल्ड होते हैं, जो कि आप ईजिली टैकल कर सकते हैं। तो वैक्सीन लेना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हाँ, बट ये भी है कि वैक्सीन लेने के बाद भी आपको मास्क यूज़ करना है, सोशल डिस्टेंसिंग को फॉलो करना है, साथ ही बार बार जैसे हम लोग पहले से हैंड वॉश करते आ रहे हैं वो भी आपको वैसे ही रखना है, क्योंकि अगर वैक्सीन लेने से भी ये बोला जा रहा है कि तभी भी covid ट्रांसफ़र हो सकता है, बट अगर आप अच्छे उसकी प्रिवेंशन टेक्निक को यूज़ करेंगे तो आप उससे आसानी से 4 हाथ दूर रह सकते हैं। तो आपको ये गाइडलाइंस भी फॉलो करनी ही है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं डूज से, मतलब जो जो चीज़ें आपको करनी है, ध्यान में रखनी है, वो चीज़ों के बारे में हम लोग देखते हैं। तो पहली चीज़ ये है कि आपको कुछ हेल्थ कंडीशन है जिसकी ट्रीटमेंट चालू है, जिसके मेडिसिन्स चालू है रोज़ डेली, तो उसके लिए आपको पहले आपके डॉक्टर को कंसल्ट करना है कि आपको वैक्सीन कितने दिन बाद लेनी चाहिए या कब लेनी चाहिए। वो ये सिचुएशन के बारे में वो आपको ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देंगे। और साथ ही आजकल ये भी देखा गया है, एक स्टडी भी हो चुकी है कि प्रेग्नेंट लेडीज़ भी इसे ले सकते हैं, लैक्टेटिंग मदर भी ले सकते हैं। बट फिर से मैं ये बोलूँगी कि आपको कंपलसरी आपकी गायनेक को पूछना चाहिए, कंसल्ट करना चाहिए। अगर वो कहते हैं कि आप ले सकते हैं तभी जाके आपको लेना है, क्योंकि ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है वो पीरियड में आपको आपके डॉक्टर से कंसल्ट करना। और साथ ही जब आप covid वैक्सीनेशन लेने जाते हैं तो आप अपने घर से ही जाते वक्त एक अच्छा हेल्दी न्यूट्रिशियस ब्रेकफास्ट करके जाना ना भूलें या लंच करके जाना ना भूलें, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। खाली पेट बिल्कुल इसे ना लें, कुछ अच्छा नाश्ता कर ले, चाहे वो प्रोटीन रहे, आप बॉइल्ड एग्स भी ले सकते हैं नाश्ते में, और अलग अलग टाइप के जैसे आपको सही लगे वैसे एक अच्छा वाला नाश्ता करके ही आप घर से निकलिए, तो इसके आपको कुछ अलग एडवर्स इफेक्ट नहीं होंगे। खाली पेट करेंगे तो शायद आपको प्रॉब्लम हो सकती है, इसलिए आपको एक भरपेट बहुत अच्छा नाश्ता करके जाना बहुत इंपॉर्टेंट है। साथ ही आपको हाइड्रेटेड रहना है, मतलब बहुत पानी पीना है, बहुत यानी जो हम लोग रोज़ डेली हम इंटेक है 8 से लेकर 10 गिलास पानी आपको रोज़ हमेशा पीना चाहिए, covid vaccine के पहले भी, covid vaccine के बाद भी, क्योंकि ये डूज में भी ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। साथ ही जब भी आपको आपके डॉक्टर्स वैक्सीन देते हैं तो उसके बाद आपको लगभग कम से कम 30 मिनट्स, आधे घंटे वो आपको सलाह देते हैं कि आपको वहाँ पे उनके अंडर विजन, सुपरविजन आपको वहाँ पे बैठना है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मैंने कई लोगों को देखा है कि वो लोग बोलते हैं कि नहीं मुझे थोड़ा काम है, मुझे जल्दी निकलना है, बट ये सब आपके हेल्थ के लिए है, इससे उस डॉक्टर्स के लिए कुछ भी फ़ायदा नहीं है ये, बट आपके ऊपर उनका एक सुपरविजन होगा, क्योंकि बहुत लोगों को पहले 30 मिनट में कुछ दिक्कतें आ सकती हैं, तो ये हमारे ही भलाई के लिए है। तो अगर आपके डॉक्टर्स आपको कुछ गाइडलाइंस देते हैं, आपको बोलते हैं कि आपको वैक्सीन लेने के बाद तुरंत घर नहीं जाना है, आपको थोड़ी देर बैठना है, तो प्लीज़ ये इंस्ट्रक्शन को फॉलो कीजिए, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो वैक्सीन लेके जब भी आप घर आते हैं तो आपको मैंने जैसे कहा हाइड्रेट रहना चाहिए, न्यूट्रिशियस डाइट लेना चाहिए, खाना अच्छा लेना चाहिए और प्रॉपर रेस्ट होना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप रेस्ट नहीं लेंगे, आप एक्सर्शन करते ही रहेंगे तो शायद आपको और ये सिम्टम्स तकलीफ दे सकते हैं, इसलिए आपको प्रॉपर रेस्ट लेना बहुत इंपॉर्टेंट है। ये आपको डॉक्टर्स भी बताएंगे और आपको ये फॉलो भी करना चाहिए। तो देखिए, जब मैंने मेरा पहला डोज लिया था तो मैंने covishield का डोज लिया था, तो जब भी मैंने मेरा पहला डोज लिया था तो मुझे मतलब अलग अलग सिम्टम्स थे। हर किसी को पर्सन टू पर्सन ये वेरी होता है। अगर मुझे जो सिम्टम्स होते हैं वो ज़रूरी नहीं कि वो आपको भी हो, या आपको जो होते हैं वो ज़रूरी नहीं कि मुझे भी दिखाई दे, बट ये कुछ कॉमन सिम्टम्स है जो मैं अभी आपके साथ बताने वाली हूँ। मुझे जब मैं दोपहर को वैक्सीन लेके आई थी तो उसके बाद मुझे रात को थोड़ा सा तेज़ बुखार आया था, बट वो करीब 2-3 घंटे ही रहा। उसके बाद मुझे हेडेक हो रहा था, मुझे जॉइंट पेन हो रहा था या मसल पेन बोल सकते हैं, और दूसरे दिन में मुझे थोड़ा सा माइंड कन्फ्यूजन जैसा भी सिचुएशन हो गई थी, बट वो कुछ थोड़े टाइम के लिए थी। बट जैसे मेरा 1.5 डे कंप्लीट हो चुका, मुझे ऐसा लगा ही नहीं कि मुझे कुछ हो रहा था, मतलब ये बहुत ही नॉर्मल, मैं फिर से नॉर्मल स्टेज पे आई, तो ये बहुत ही नॉर्मल है। ऐसी चीज़ें, ऐसे सिम्टम्स काफ़ी लोगों में दिखाई देते हैं, किसी किसी में तो बिल्कुल नहीं दिखाई देते, बट वो भी नॉर्मल है। प्लीज़ मत घबराना। और अगर सपोज़ आपको बहुत तेज़ बुखार है तो तभी आप पैरासीटामोल 650 mg वगैरह ऐसे टैबलेट ले सकते हैं, जो वहाँ से आपको डॉक्टर भी खुद आपको बताएंगे, तो आपको वो टैबलेट लेनी चाहिए, उससे बुखार कम हो सकता है, कम होता है एक्चुअली। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है।
और अगर आपके सिम्टम्स 72 आवर्स तक परसिस्ट रहे, कंटिन्यू रहे, तो बाद में आपको आपके नियरेस्ट जो हॉस्पिटल है या आपका जो वैक्सीनेशन सेंटर था वहाँ पे जाके इन्फॉर्म करना चाहिए। तो वो बाकी का जो आगे का स्टेप है वो आपको एक्सप्लेन करेंगे। और जब भी आप वैक्सीन लेने जाते हैं तब वहाँ पे भी आप क्यू में भी सोशल डिस्टेंसिंग को आपको फॉलो करना है, मास्क ऑन रखना है और जो जो हम लोग को बोले हैं, जो हैंड सैनिटाइज हम लोग करते हैं, वो सब चीज़ें आपको सेम वैसे की वैसे ही फॉलो करनी है। तो ये थे कुछ डूज़ जो आपको करने चाहिए। तो अब हम लोग बात करते हैं डोंट्स के बारे में, जो चीज़ें आपको बिल्कुल नहीं करनी चाहिए उनके बारे में हम देखते हैं। तो सबसे पहला इम्पॉर्टेंट पॉइंट ये है कि आपको वैक्सीन लेने के पहले और वैक्सीन लेने के बाद 48 आवर्स तक आपको स्मोकिंग या अल्कोहल का कंजम्पशन बिल्कुल नहीं करना है। It's not recommendable. तो आप ये चीज़ों को ध्यान में रखिए, आपको बिल्कुल भी ऐसे चीज़ों का सेवन नहीं करना है। साथ ही अगर आपको जहाँ पे इंजेक्शन या वैक्सीन लगाया है वहाँ पे थोड़ा सा स्वोलन हो सकता है वो एरिया, तो आपको बिल्कुल भी वहाँ पे आइस पैड या कुछ हीट को अप्लाई बिल्कुल नहीं करना है। वो थोड़ी देर में अपने आप 1-2 दिन में ज़्यादा से ज़्यादा अपने आप वो नॉर्मल हो जाएगा, बट आपको बिल्कुल भी आइस पैड या हीट को वहाँ पे अप्लाई नहीं करना है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि कुछ सिम्टम्स हो सकते हैं, बट मैंने ये भी बताया है आपको अगर 72 आवर्स तक ये प्रॉब्लम परसिस्ट होता है, कंटिन्यू होता है, तो आपको सेल्फ मेडिकेशन बिल्कुल नहीं करना चाहिए। तभी कुछ भी करके आपको आपके नियरेस्ट हॉस्पिटल या वैक्सीन सेंटर पे जाके आपकी प्रॉब्लम के बारे में बताना ही चाहिए। तो 72 आवर्स तक अगर आपकी प्रॉब्लम कंटिन्यू होती है तो आपको ये बात ध्यान में रखिए, बिल्कुल भी सेल्फ मेडिकेटेड या सेल्फ मेडिकेशन नहीं करनी है। और मैं मेरी तरफ से आपको एक टिप बताना चाहती हूँ, अगर आपको वीकेंड की छुट्टी रहती है, जैसे अगर आपको संडे की छुट्टी रहती है, तो आप ट्राई करें कि आप आपका covid का वैक्सीनेशन सैटरडे को बुक करें, ताकि अगर आप सैटरडे को वैक्सीनेशन लेते हैं तो पूरा संडे का दिन आप रेस्ट कर सकते हैं। या अगर आपको सैटरडे संडे दोनों भी दिन डे ऑफ होते हैं तो आप फ्राइडे को आपका जो वैक्सीनेशन है उसको स्केड्यूल कीजिए, ताकि आपको 2 दिन आगे के रेस्ट मिलेगी। साथ ही मैं और एक चीज़ बताना चाहती हूँ कि मैंने अभी सेकेंड डोज भी कंप्लीट किया, बट सेकेंड डोज के जो मेरे एक्सपीरियंसेस थे वो बहुत ही अलग थे फर्स्ट डोज के कंपेयर में। फर्स्ट डोज में मुझे बहुत जो सिम्टम्स दिखाई दे उनके बारे में मैंने बताया आपको पहले, और सेकेंड डोज के बाद में तो मुझे बिल्कुल भी कुछ भी सिम्टम्स दिखाई नहीं दे, मैं बहुत ही नॉर्मल थी। बट फिर भी मैंने अच्छी रेस्ट ली और मैंने खाना भी मेरा अच्छे से रखा, उसे मैंने खाना भी अच्छा लिया, मैंने रेस्ट भी प्रॉपर की। तो ये मैं आपको बताना चाहती हूँ कि बहुत लोगों को सेकेंड डोज के बाद कुछ ज़्यादा सिम्टम्स या बिल्कुल भी सिम्टम्स नहीं दिखाई देते हैं, तो भी वो नॉर्मल ही है। बट ये मत समझो कि अभी मैं बहुत नॉर्मल हूँ, मुझे कुछ भी सिम्टम्स नहीं है, मैं कुछ भी कर सकता हूँ, तो ऐसा नहीं है। आप जितना चाहे आपको रेस्ट लेने पे प्रेफर करना चाहिए। तो आपका सेकेंड डोज के बाद भी रेस्ट लेना बहुत इंपॉर्टेंट है।
और अगर सेकेंड डोज के बाद आपको कुछ भी जैसे सिम्टम्स नहीं दिखाते तो भी परेशान मत हो जाइए, कुछ थोड़े थोड़े सिम्टम्स दिखाई देते हैं तो भी परेशान मत हो जाइए, क्योंकि वो दोनों भी केसेस में नॉर्मल है। और भी एक चीज़ है जिसका आपको ध्यान रखना है वो है कि वैक्सीन के बाद मैंने जैसे कहा आपको रेस्ट ही लेना है, तो कुछ आप एक्सरसाइज करते हैं, हैवी एक्सरसाइज, लाइट एक्सरसाइजेस कुछ भी आपको नहीं करना है, वेट ट्रेनिंग जो कुछ है आपको सब बंद करना है एटलीस्ट एक दिन के लिए। तो आपको पूरा रेस्ट करने पे ध्यान देना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा नींद लो, वो बहुत ही अच्छी है हमारी सेहत के लिए। और साथ ही अगर आपको नींद में भी कभी कभी बहुत लोगों को दिक्कतें होती हैं, तो आप अगर ऐसे कुछ प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हो तो उसके लिए भी मैंने मेरे चैनल पे पहले से एक वीडियो बना के रखी है, उसकी लिंक चाहिए तो मैं ऊपर आई बटन में दे दूँगी, आप जाके प्लीज़ वो भी वीडियो चेक कीजिए। चलिए आज के वीडियो में इतना ही। I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो को शेयर करना ना भूलें। साथ ही अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और उसके बाजू में जो बेल आइकन है उसे भी हिट कीजिए, ताकि मैं नया वीडियो अगर डालूंगी तो उसके अपडेट आपके पास आते रहेंगे। तो ठीक है, आज की वीडियो में इतना ही। Thank you, bye, stay tuned, take care. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।